हलो एब्रीवन वेल्किम टो इकनामिक्स बाव विश्यान आर्पतर सो आप जो हम करेंगे दाट इस हम निमेरिकल करेंगे और फिलासिटी ओव टिपांड इसका कई बार क्वेशन यूजी सी नेट में पूछ लिया जाता है सो फॉर्स भी स्विल सी इलासिटी ओव डिमांड निकलता कैसे तो इलासिटी ओव डिमांड होता है is बीक्यू बाइडी पी इन्टू प्राइज बाइज बाइज को करना पड़े गा डेरिवेट फिर उसको स्टीपरोकिल करके नीचा कर देंगे थिक है so first we will do dp by dq कर देते हैं इसको with respect to quantity derivate कर लेंगे तो हमें क्या मिलेगा minus 1 minus q आ जाएगा हमारे पास पर हमें यहाँ पर क्या चाहिए dq by dp तो इसका inverse क्या होगा अगर हमें चाहिए dq by dp so that is 1 upon minus 1 minus q ठीक है और price के अंदर हम इसके अंदर quantities की जो value उसको substitute करेंगे so what we get is price हमें क्या मिलेगा 16 minus quantity क्या है 4 minus 0.5 into 4 का square is 16 ठीक है so 16, 5 जा कितना होता है 80 होता है पर 0.5 से करना है तो 8 हो जाएगा ठीक है so what we get is 16 minus 4 is 12 12 में से 8 गया हमें क्या मिलेगा 4 मिलेगा ठीक है so that is that अब हम इसको formula में दाल लेते हैं so what we'll get is इसको हम formula में दालेंगे हमें क्या मिलेगा is 1 upon और इसके आगे negative sign होता है तो हम negative sign भाड लगा लेते हैं just a second negative sign हम भाड लगाएंगे हमें क्या मिलेगा 1 upon minus 1 minus q ठीक है into price क्या है था हमारा 4 quantity क्या थी 4 ठीक है 4 से 4 हो गया cancel ठीक है and हमें क्या मिलेगा 1 upon minus 1 minus q ठीक है so minus q is हमारा q क्या है 4 4 इसमें दालेंगे minus 1 minus 4 क्या हो गया 1 upon minus 5 हो गया क्योंकि बजा यहां से हमने value substitute कर दी 4 की तो minus 1 minus 4 is minus 5 तो minus minus हो गया cancel 1 upon 5 तो 1 upon 5 क्या होता है 0.4 so this would be the answer ठीक है I hope यह आपको elasticity of demand का question अच्छे से समझ में आया होगा और मेरा telegram का जो channel है that I've created a new channel so यह notes जो मैं बनाती हूँ यह आपको अगर आप telegram channel को जोईन करेंगे you'll get the pdfs of the same ठीक है so for that I'll put a link in the description box below so that you can join the telegram वाला channel I hope यह वाला video आपको अच्छे से इसमें पूरी clarity मिली होगी for elasticity of demand का numerical thanks for watching और अगर आपको मेरा काम पसंदाता है तो प्लीज इने लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें thanks for watching bye-bye